अस्ताराम वालेकुम वेलकम तो स्टूडेंट यूब आज के इस लेक्चर में हम चेप्टर फोर आइकम पार्ट वन बिजनेस मैद बुके शाहिद जमाल की चेप्टर है फंक्शन एन देर ग्राफ कुश्चन है हमाई पास 4.22 x plus y minus 1 is equal to 0 तो equation लिखते हैं x plus y minus 1 is equal to 0 तो हम y धर ही रहने देते हैं और वहाँ पर ले जाते हैं minus x plus 1 ठीक है equation बन गई now put x is equal to 0 so y is equal to minus 0 plus 1 तो यह 1 ही रहा ठीक है तो हमने 0 डाला तो क्या value आई 1 ठीक है इसके बाद put x is equal to 2 so y is equal to minus x की जगा 2 plus 1 so minus का 2 plus का 1 minus होंगे minus का 1 तो 2 value डाली तो minus 1 value आई now put x is equal to 3 so y is equal to minus 3 plus 1 so minus का 3 plus का 1 minus का 2 so 3 value डाली तो minus 2 value आई put x is equal to minus 2 so y is equal to minus 2 plus 1 अब बाहर अल्रेडी minus है तो यह minus minus plus हो गया और यह क्या हो गया 3 ठीक है तो minus 2 value डाली तो 3 value आई so table of values यह बनी जब हमने 0 डाला तो 1 value आई जब हमने 2 डाला तो minus 1 value आई जब 3 डाला तो minus 2 value आई और जब minus 2 डाला तो value आई 3 ठीक है अब हमने इनको ग्राफ में plot करना है तो first है x का 0 y का 1 x का 0 y का 1 यह रहा देन है x का 2 y का minus 1 x का 2 y का minus 1 फिर x का 3 y का minus 2 x का 3 y का minus 2 फिर है x का minus 2 y का 3 x का minus 2 y का 3 अब हमने यहां पर line को ड्रॉब कर देना है तो यह था आज का question I hope कि आपको अच्छे समझ आ गया होगा मज़ीद exercises and questions के लिए चैनल को करें subscribe साथ ही अपने class mate and friends से share भी जरूर करें मिलते है नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए Allah आफ़ेज